नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों जेआरएफ हिंदी 2021 की तैयारियों के अंतर्गत इकाई दो पढ़ रहे हैं हम और इसमें हमारा जो फिफ्थ पार्ट है देखिए रीतिकाल का, उसके बारे में हम आज discuss करेंगे। इससे पहले हमने चार जो पार्ट है रीतिकाल के वो कर लिए थे। अगर आपने अभी तक वो वाले लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो आप उन्हें भी एक बार जाके देख सकते हैं, क्योंकि कंटिन्यूटी को बनाए रखने के लिए और सही तरीके से समझने के लिए हमें निरंतरता ज़रूरी होती है। आज हम रीतिकाल के जो प्रमुख रीतिबद्ध कवि देव, रसलीन, भिखारीदास और पद्माकर भट्ट, इनके बारे में पढ़ेंगे और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है ugc net की परीक्षा के लिए। कई बार इनसे परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो चलिए आज बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के लेक्चर की। सबसे पहले यहाँ पर हम देखेंगे जो आपके प्रमुख रीतिबद्ध कवि हैं देव, उनके बारे में। तो देव का जो जन्म है देखिए ये सोलह सौ तिहत्तर में और इनकी मृत्यु सत्रह सौ सड़सठ ईस्वी में हुई है। तो ये इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि कई बार जन्मकाल के आधार पर भी इनको पूछा जाता है कि किसका जन्म पहले हुआ, किसका बाद में हुआ है। अगर हम इनके पूरे नाम की बात करें तो इनका जो पूरा नाम है देखिए देवदत्त देव, आचार्य कवि, आचार्य व कवि दोनों रूपों में ये प्रसिद्ध माने जाते हैं। तो देखिए आचार्य और कवि के रूप में इनको माना जाता है। हालांकि जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं वो कहते हैं कि ये भले ही आचार्य व कवि के रूप में प्रसिद्ध हों, लेकिन ज़्यादातर प्रसिद्धि इन्हें किसके रूप में मिली है, कवि रूप में ही मिली है। आगे जो महत्वपूर्ण चीज़ है इनके बारे में कि ये अनन्य संप्रदाय में दीक्षित थे और अनन्य संप्रदाय किसने चलाया था ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। अगर नहीं मालूम तब भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। आगे देखिए अगर हम इनके आश्रयदाताओं की बात करें तो अलग अलग आश्रयदाताओं के आश्रय में ये रहे हैं, जैसे यहाँ पर लिखा भी है। सबसे पहले आजम शाह, फिर आपके भवानी दत्त वैश्य, कुशल सिंह, सेठ भोगीलाल, उद्योत सिंह, सुजान मणि और अली अकबर खां। तो इतने सारे जितने भी आपके आश्रयदाता थे इनके आश्रय में ये रहे हैं। और अन्य जो प्रमुख हमारे रीतिकालीन कवि हैं उन्हीं के तरह इनको भी अलग-अलग राजाओं का या अलग-अलग शासकों का आश्रय लेना पड़ा। इसके बाद है देखिए कि अलंकार निरूपण में इन्होंने किसको अपना आदर्श माना है, केशवदास को अपना आदर्श माना है और उन्हीं का इन्होंने अनुकरण किया है। और अलंकारवादी जो आलो जो लेखक हैं देखिए या साहित्यकार हैं वो कौन है, केशव जिनको माना जाता है, इनका इन्होंने अनुकरण किया है। हिंदी में नायिका भेद की रचना करने वाले ये श्रेष्ठतम कवियों में सर्वोपरि माने जाते हैं। तो ये महत्वपूर्ण बात है देव के संबंध में। कई बार आपने देखा होगा किस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं, आपको पंक्तियों में अलग-अलग दिए जाएंगे जिनमें से आपको सही या गलत छांटनी हो किसी साहित्यकार के बारे में या किसी काल विशेष के बारे में, तो इस तरीके से आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। आगे ये कहते हैं कि इन्होंने जो संचारी भावों की संख्या मानी है वैसे तो तैंतीस है, लेकिन इन्होंने चौंतीस मानी है। तो चौथा, चौंतीसवां जो संचारी भाव ये मानते हैं ये छल को मानते हैं।
और इसके साथ ही साथ इन्होंने तात्पर्य जो वृत्ति है इसकी विशेष चर्चा की है और इसके अलावा इन्होंने नवीन छंदों का भी इसमें प्रयोग किया है अपनी रचनाओं में। तो ये है पूरा का पूरा रीतिबद्ध जो कवि आपके देव हैं उनके संबंध में कि उनका जीवन और उनकी जो प्रमुख बातें हैं उनसे संबंधित जो तथ्य हैं उनको मैंने आपके बीच में रखा है। इसके पश्चात हम देख लेते हैं कि देव का जो रचना संसार है या इनकी जो प्रमुख रचनाएं हैं कौन कौन सी हैं। हालांकि इन्होंने बहुत सारी रचनाएं रची हैं, अलग अलग विद्वानों ने इनकी अलग अलग रचनाएं मानी हैं, संख्या इनकी। सबसे पहले हम देख लेते हैं कि इनकी जो महत्वपूर्ण और प्रमुख रचनाएं हैं वो कौन कौन सी हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर भावविलास जो इनकी महत्वपूर्ण रचना मानी जाती है, 1689 में इसको लिखा गया था। और ये देखिए रस अलंकार नायक नायिका भेद निरूपक ग्रंथ माना जाता है। आगे ये कहते हैं कि भानुदत्त कृत जो रस मंजरी है और भामा के काव्य अलंकार तथा दंडी का काव्यादर्श का आश्रय इन्होंने इसमें लिया है। तो इतने सारे जो तीन आपके महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं, देखिए काव्य अलंकार हो गया, रस मंजरी हो गया और आगे आपका काव्यादर्श हो गया जो दंडी का है। तो इनका इसने क्या किया है, अनुकरण किया है। आगे नेक्स्ट देखिए कि भावविलास को इन्होंने औरंगजेब के जो बड़े पुत्र थे आजम शाह, इनको सुनाया था। तो कई बार परीक्षा में इस तरीके से प्रश्न पूछा जाता है कि इन्होंने इसको किसे सुनाया था, तो इसका जो सही उत्तर होगा देखिए आजम शाह, जो औरंगजेब के बड़े बेटे थे। तो भावविलास रचना के बारे में हमने कंप्लीट कर लिया कि किस तरीके की है। ये देखिए रस और अलंकार निरूपक, यूँ कहें कि आपका सर्वांग निरूपक एक तरीके से ये ग्रंथ है। ठीक है, आगे है देखिए अष्टयाम। तो अष्टयाम इनकी जो दूसरी महत्वपूर्ण रचना है और अष्टयाम हमारा जो भक्तिकाल में हमने भी पढ़ा था किसका है, आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। 1689 अनुमानित ये इसका समय है कि 1689 में इसकी रचना रची गई है, लेकिन यह निश्चित नहीं कहा जा सकता। अष्टयाम में देखिए जैसे अष्ट से ही पता चल रहा है कि इसमें आठ जो प्रहर है उनके विलास का वर्णन है, नायक नायिकाओं के आठ प्रहर के विलास का वर्णन इसमें किया गया है। तो ये हो गया अष्टयाम के बारे में। नेक्स्ट देखिए इनकी जो महत्वपूर्ण रचना जाति विलास, ये 1723 में मानी जाती है। ये कहते हैं कि जब ये अलग अलग आश्रयदाताओं के पास जा रहे थे या फिर अलग अलग जगहों पर ये रहे, तो वहाँ पर इस ग्रंथ में इन्होंने भिन्न भिन्न जातियों और भिन्न भिन्न स्थानों या जैसे लिखा भी है यहाँ पर प्रदेशों की स्त्रियों का इसमें इन्होंने वर्णन किया है। तो जाति विलास में इस चीज़ का वर्णन है और ये 1723 में लिखी गई इनकी महत्वपूर्ण रचनाओं में से एक रचना मानी जाती है। नेक्स्ट देखिए इनकी जो अगली रचना है वो है देव चरित्र। तो नाम से ही पता चल रहा है कि किसी के चरित्र पर है, लेकिन देव का मतलब यहाँ पर क्या है, कृष्ण। तो ये भगवान कृष्ण के जीवन पर आधारित इनका प्रबंधात्मक काव्यकृति है और ये 1723 के पश्चात की कृति मानी जाती है। तो जो भी इनके विषय वस्तु मैं आपको बता रहा हूँ इसको आपने थोड़ा बहुत लिख देना है या नोट डाउन कर लेना है, चाहे तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए होगी अगर आप, तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी जुड़ सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक दे दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम देख लेते हैं इनकी अगली जो रचना है देखिए प्रेमचंद्रिका, ये 1733 में लिखी गई थी। मर्दन सिंह के पुत्र जो राजा उद्योत सिंह को इन्होंने इसको समर्पित किया था। तो देखिए किसको समर्पित किया था, उद्योत सिंह को। पहले भाव जो विलास किसको की थी, किसी दूसरे आपके शासक को। तो देखिए अलग अलग शासकों को अलग अलग है ना। आगे है कि उद्योत सिंह को समर्पित था। इसमें प्रेम के महात्म्य को स्थापित करते हुए विषय वासना का तिरस्कार किया गया है और चार इसमें प्रकाश हैं। तो देखिए प्रेम से ही नाम पता चल रहा है कि प्रेम का इसमें क्या है, महात्म्य को स्थापित किया गया है और विषय जो वासना है उसका इन्होंने तिरस्कार किया है इस रचना में, प्रेम चंद्रिका में। और इसमें चार प्रकाश हैं या चार अध्याय हैं आप कह सकते हैं। नेक्स्ट इनकी जो महत्वपूर्ण रचना है देखिए शब्द रसायन, इसको अन्य नाम से भी जाना जाता है जिसका नाम है काव्य रसायन। और इसका जो रचना काल है देखिए सत्रह सौ तैंतालीस में है। पूरे क्रमानुसार ही हम इनको रख रहे हैं जिन जिनका हमें मालूम है या जो हमें अपनी पुस्तकों के ज़रिए पता चलता है। अगर हम इसकी बात करें कि इसमें कौन सी चीज़ है, देखिए शब्द शक्ति, रस इत्यादि का इसमें वर्णन देखने को मिलता है आपका शब्द रसायन में। तो नाम से ही पता चल रहा है कि इसमें शब्द शक्ति और रस इत्यादि का ही वर्णन हो सकता है। राग रत्नाकर है देखिए राग रागनियों के स्वरूप का संगीत विषयक लक्षण ग्रंथ है ये, और इसके दो अध्याय हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ भी है कि दो अध्याय। राग रागनियों के स्वरूप का संगीत विषयक लक्षण ग्रंथ है राग रत्नाकर। नेक्स्ट देखिए इसके बाद इनकी जो अगली रचनाएं हैं महत्वपूर्ण, देव माया प्रपंच, तो इसमें प्रबोध चंद्रोदय का पद्यानुवाद ये माना जाता है देव माया प्रपंच। नेक्स्ट देखिए कि देव शतक, तो इसका दो दूसरा नाम है देखिए वैराग्य शतक, अध्यात्म संबंधी ग्रंथ है ये, और चार इसमें पच्चीसियाँ हैं। तो यहाँ से इसका जो विषय वस्तु है ये पूछी जा सकती है कि अध्यात्म संबंधी ग्रंथ कौन सा है इनका, तो ये देव शतक होगा। और अगर देव चरित्र की बात करें तो उसमें कृष्ण के चरित्र का इसमें वर्णन मिलता है। नेक्स्ट देखिए सुख सागर तरंग, ये सत्रह सौ सड़सठ में, और अनेक ग्रंथों के लिए हुए कवित सवैयों का संग्रह माना जाता है ये, ठीक है। सुख सागर तरंग में अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग चीज़ें कही हैं, वो हम आगे विस्तार से उसको पढ़ेंगे। आगे इनकी जो महत्वपूर्ण कृति है रसविलास, तो ये राजा मोतीलाल को इन्होंने समर्पित की थी। और रसविलास, रस से ही नाम पता चल रहा है कि ये कैसा होगा, किस तरीके का ग्रंथ है इनका, जो आपका रस निरूपक ग्रंथ है। भवानी विलास, तो भवानी दत्त वैश्य को समर्पित किया था इन्होंने, इसीलिए इनका नाम भी इन्होंने भवानी दत्त सॉरी भवानी विलास ही रखा है। इसके अलावा कुछ अन्य महत्वपूर्ण जो इनकी रचनाएं हमें हिंदी साहित्य का इतिहास जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है देखिए वहाँ पर मिलती है। तो इसमें कुशल विलास, वृक्ष विलास, पावस विलास, तो बहुत सारी चीज़ें आप देखेंगे कि हर एक रचना के पीछे इन्होंने विलास लगाया है। तो ज़्यादातर आप जो है विलास वाले इसको इस तरीके से भी याद रख सकते हैं जिसमें लास्ट में विलास है वो किसकी है, देव की रचनाएं हैं। उसके बाद रसानंद लहरी, सुजान विनोद, प्रेम तरंग, प्रेम दीपिका, राधिका विलास, नीति शतक, नक्शिक इत्यादि। तो देखिए नक्शिक का वर्णन इन्होंने भी किया है आचार्य देव ने, और ये मैंने आपको पीछे वाले लेक्चर में विस्तार से बताया था कि किन किन ने किया है नक्शिक जो ग्रंथ हैं लिखे हैं, ये भी प्रश्न पूछा जाता है, तो आप इनको याद कर लीजिएगा। चलिए आगे अब हम देख लेते हैं कि जो इनके संबंध में अन्य जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो कौन कौन सी हैं। तो देखिए शिव सिंह सेंगर ने माना कि इनके कुल कितने ग्रंथ हैं, बहत्तर हैं, जो शिव सिंह सरोज उनकी महत्वपूर्ण इतिहास ग्रंथ माना जाता है।
तो उसमें ये मानते हैं कि इनके 72 ग्रंथ हैं, सबसे ज़्यादा उन्होंने ही माने हैं। हालांकि उपलब्ध भी हमारे पास लगभग 20-22 तो हमने अभी भी discuss कर लिए हैं, लेकिन कुछ विद्वान मानते हैं कि इनकी संख्या कितनी है, बावन है। और जो डॉक्टर नगेंद्र हैं देखिए, उनके अनुसार केवल पंद्रह ग्रंथ ही प्राप्त हैं। तो इन्होंने अपने जो संपादित हिंदी साहित्य का इतिहास लिखा है इन्होंने, उसमें ये मानते हैं कि इनके कितने हैं, पंद्रह ही ग्रंथ प्राप्त हैं, जबकि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इतिहास ग्रंथ में केवल तेईस ग्रंथों का जिक्र किया है। तो देखिए शुक्ल मानते हैं इसमें तेईस ग्रंथ जिन्होंने, जिनकी इन्होंने चर्चा की है अपने हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ में। आगे जो इनकी सुख सागर तरंग हमने पीछे जिसकी बात की थी, तो इसका संपादन मिश्र बंधुओं के पिता बालदत्त मिश्र ने अठारह सौ संतानवे ईस्वी में किया था। तो ये इनकी महत्वपूर्ण चीज़ है एक और, कि इनका जो सुख सागर तरंग है उसका संपादन किसने किया था, मिश्र बंधुओं के पिता बालदत्त मिश्र ने, ठीक है। और कब किया था, अठारह सौ सत्तानवे में। नगेंद्र इसे नायिका भेद का विश्वकोश कहते हैं। तो ये चीज़ भी बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार हो सकता है इस तरीके से पूछा जाए कि डॉक्टर नगेंद्र ने क्या कहा है इसे, या फिर नायिका भेद का विश्वकोश किसने कहा है सुख सागर तरंग को, और सुख सागर तरंग किसकी रचना है, इस तरीके से भी प्रश्न पूछा जा सकता है। तो प्रमुख जो महत्वपूर्ण इनकी रचनाएं हैं उनको आप याद कर लीजिएगा। देव कविता में अभिधा शब्द शक्ति को महत्व देते हैं, तो ये चीज़ तो हम सब जानते हैं कि अभिधा शब्द शक्ति जहाँ पर क्या है, शब्द का संकेतित अर्थ स्पष्ट मिलता हो हमें, उसे क्या कहते हैं, अभिधा शब्द शक्ति कहते हैं। तो और उसी चीज़ को ये मानते भी हैं कि वही क्या है, उत्तम काव्य है। अभिधा उत्तम काव्य मध्य लक्षणा लीन, तो ये इनकी महत्वपूर्ण पंक्ति मानी जाती है देव की। तो ये थी महत्वपूर्ण चीज़ें देव के संबंध में। अब हम देख लेते हैं कि देव के संबंध में जो विद्वान हैं वो क्या-क्या कथन कहते हैं और देव का अपना जो महत्वपूर्ण कथन क्या है। तो यहाँ पर देखिए, पहले आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि कवित्व शक्ति और मौलिकता देव में खूब थी, पर उनके समय स्फुरण में उनकी रुचि विशेष प्राय बाधक हुई है। तो ये कौन मानते हैं, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं इनके बारे में। हालांकि इतना महत्वपूर्ण कथन ये नहीं है, यहाँ पर एक जो महत्वपूर्ण कथन है वो है आपका देव की ध्वनि संवेदनशीलता रीतिकालीन काव्य भाषा में अप्रतिम है। तो ये रामस्वरूप चतुर्वेदी का है, ये कथन इनके संबंध में बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसको हो सकता है पूछा जाए परीक्षा में। हालांकि देव से रिलेटेड कोई ज़्यादा विद्वानों के कथन महत्वपूर्ण नहीं दिखते जो अभी तक ना तो परीक्षा में पूछे गए हैं और ना इनसे कभी ज़्यादातर बना भी है, लेकिन फिर भी हमें जो जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो याद करनी ही होगी। आगे है देखिए कि जो विश्वनाथ त्रिपाठी हिंदी साहित्य के सरल इतिहास में कहते हैं, देव काव्य कला के कुशल कवि हैं, किंतु चमत्कार या काव्य रूढ़ियों के आधार पर रचना करने की प्रवृत्ति उनमें बिहारी की अपेक्षा कम है। तो ये कौन मानते हैं, ये मानते हैं विश्वनाथ त्रिपाठी। ये कहते हैं कि काव्य कला के ये कुशल कवि हैं, लेकिन चमका चमत्कार या काव्य रूढ़ियों के आधार पर रचना करने की प्रवृत्ति जो है इनमें क्या है, अब बिहारी की अपेक्षा ये कम मानते हैं विश्वनाथ त्रिपाठी जी। तो ये चीज़ भी आपने याद रखनी है, क्योंकि आपने देखा होगा देव बड़े या बिहारी जो आलोचनात्मक कृति है, है ना, उसमें इन दोनों कवियों के बारे में बताया गया है। तो ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है देव और बिहारी को समझना रीतिकाल से।
ठीक है, तो यहाँ पर देखिए देव के जो कथन है वो क्या कहते हैं, इनकी जो महत्वपूर्ण पंक्ति है ये कहते हैं कि शब्दार्थ का सार काव्य है और काव्य का सार क्या है, रस है। तो ये इनकी महत्वपूर्ण पंक्ति मानी जाती है देव की, इसको भी आप याद कर लीजिएगा। अभिधा उत्तम काव्य है वो तो है ही है, लेकिन साथ ही साथ आगे ये क्या कहते हैं कि शब्दार्थ का जो सार है वो क्या है, काव्य है, और काव्य का सार इस किसको मानते हैं, ये रस को मानते हैं। तो ये था देव के संबंध में कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें जो परीक्षा से रिलेटेड हो सकता है पूछी जाएँ, या फिर जो हमारी ugc net की परीक्षा में इनसे संबंधित चीज़ें संभावनाएं हैं जिनके बनने की, वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। चलिए अब हम अगले जो महत्वपूर्ण कवि हुए हैं रीतिबद्ध के, वो हैं रसलीन। तो रसलीन के संबंध में भी कई बार परीक्षा में पूछा जाता है। इनका जन्म 1700 के आसपास, बोले तो 1699, और इनका जो मृत्यु हुई है देखिए 1750 ईस्वी में। पूरा नाम सैयद गुलाम नबी रसलीन। तो ये नाम याद रखना बहुत ज़रूरी है। सैयद अब्राहिम किसका नाम था, ये हमने पीछे वाले जो हमारे लेक्चर हुए थे भक्तिकाल से रिलेटेड, जहाँ पर हमने भक्तिकालीन गौण काव्य को पढ़ा था या दरबारी काव्य को पढ़ा था, तो वहाँ पर हमने किसका नाम पढ़ा था, ये रसखान का। ठीक है, तो यहाँ पर रसलीन का नाम क्या है, सैयद गुलाम नबी रसलीन। तो उनका नाम क्या था, सैयद अब्राहिम। आगे देखिए, ये अच्छे कवि के साथ साथ अच्छे सैनिक और संगीतज्ञ भी थे। तो एक तरीके से कहें कि ये सर्वगुण थे। ये रसवादी आचार्य कवि थे। दोहा छंद पर इनका अद्भुत अधिकार माना जाता है। तो देखिए रसवादी, ध्वनिवादी हमने पहले कर लिया था कि कौन कौन से हैं, कौन से अलंकारवादी हैं, है ना। तो आपने ये चीज़ें भी नोट डाउन करते जाना है। ये रसवादी कवि थे, आचार्य कवि थे। तो देखिए ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है, मैं हमेशा कह रहा हूँ कि कौन कौन से आचार्य हैं, इनको आप लिखते जाइएगा साथ साथ में, क्योंकि हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए तो फिर बाद में दिक्कत आ सकती है। दोहा छंद पर इनका अद्भुत अधिकार माना जाता है। तो ये मानते हैं देखिए कि इनका ज़्यादातर अधिकार किस पर था, दोहा छंद पर। इनकी महज दो ही रचनाएं उपलब्ध हैं और इन्हीं से इनकी प्रसिद्धि मानी जाती है। अंग दर्पण सबसे महत्वपूर्ण इनकी जो रचना है, ये कई बार परीक्षा में पूछी जाती है। 1737 में इसको लिखा गया था। अंगों की उपमा उत्प्रेक्षा से चमत चमत्कारपूर्ण इसमें किया गया है अंगों का, ठीक है। और 180 दोहे हैं इसमें अंग दर्पण में। नेक्स्ट जो इनकी महत्वपूर्ण रचना है देखिए रस प्रबोध, तो ये 1741 में लिखी गई थी। 1955 दोहों में रसों का वर्णन किया गया है। तो ये 1955 जो दोहे माने हैं, ये माने हैं किसने, आपके रामचंद्र शुक्ल ने हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ में। लेकिन कई जगह ये कितने मिलते हैं आपको ग्यारह सौ सतारह और कई जगह ये 1155 भी बताए गए हैं। तो अब किसको सर्वमान्य माने, मुझे नहीं लगता कि इस तरीके से यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है, लेकिन फिर भी याद रहना पड़, रखना पड़ेगा। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार 1955 ही है। बाकी आपको जो हेल्प बुक, गाइड बुक मिल जाएगी वहाँ पर ग्यारह सौ सतारह और ग्यारह सौ पचपन ये दी हुई हैं। तो ये थे रसलीन, जिनके बारे में कोई ज़्यादा खास जानकारी मिलती नहीं है। इनकी जो प्रमुख महत्वपूर्ण रचना है ये अंग दर्पण ही है, जो सत्रह सौ सैंतीस में इन्होंने लिखी थी और ये आचार्य कवि हैं, ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं जो प्रमुख रीतिबद्ध कवि हुए हैं भिखारीदास। तो भिखारीदास भी रीतिबद्ध कवियों में अपना महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं और ये आपके जो सर्वांग निरूपक में भी आते हैं। और नेक्स्ट देखिए, जन्मकाल अनिश्चित है इनका, रचनाकाल इनका अगर माना जाए तो ये 1728 से 1750 तक इनका रचनाकाल माना जाता है। भिखारीदास जी ने हिंदी में सर्वाधिक विस्तृत छंद विवेचन वाला ग्रंथ छंदार्णव पिंगल 1742 में लिखा है। तो देखिए बिहारी सॉरी भिखारीदास से रिलेटेड जो भी महत्वपूर्ण तथ्य हैं वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं कि इनका जो सर्वाधिक विस्तृत छंद विवेचन वाला ग्रंथ कौन सा माना जाता है, छंदार्णव पिंगल। तो ये 1742 में इन्होंने लिखा था। आगे कहते हैं कि भिखारीदास जी ने सर्वप्रथम तुक को काव्यांग के रूप में ग्रहण करके विचार किया। तो ये चीज़ भी महत्वपूर्ण है कि सर्वप्रथम तुक को काव्यांग के रूप में किसने ग्रहण किया, ये किया था आपका भिखारीदास जी ने ही। आचार्य रामचंद्र शुक्ल इनके संबंध में कहते हैं, देखिए काव्यांगों के निरूपण में दास जी को सर्वप्रधान स्थान दिया जाता है, क्योंकि इन्होंने छंद, अलंकार, रीति, गुण, दोष, शब्द शक्ति इत्यादि सब विषयों की ओर उनसे विस्तृत प्रतिपादन किया है। ठीक है, तो ये चीज़ कौन मानते हैं, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल मानते हैं। तो ये भी इनके संबंध में महत्वपूर्ण कथन कहा जा सकता है। नेक्स्ट से देखिए कि भिखारीदास की जो प्रमुख रचनाएं हैं और उनका विषय क्या है, ये चीज़ें देख लेते हैं। सबसे पहला इनका जो महत्वपूर्ण ग्रंथ है देखिए 1738 में कोश ग्रंथ, ठीक है, नाम कोश जिसका है, ये 1738 में लिखा गया था। रस सारांश इनका जो महत्वपूर्ण दूसरा ग्रंथ है, रस के भेदों और उपभेदों का इसमें वर्णन किया गया है। यूं कह सकते हैं आपकी ये रस निरूपक इनका ग्रंथ है। नेक्स्ट आता है देखिए छंदार्णव पिंगल, नाम से ही पता चल रहा है कि ये क्या है, आपका छंद निरूपक ग्रंथ माना जाता है और इसके बारे में हमने विस्तार से पहले भी बात कर ली है। 1742 में ही इसको रचा गया है। आगे जो इनकी महत्वपूर्ण कृति है अगली, ये है काव्य निर्णय, जो 1746 में इन्होंने रचना की थी इसकी, और ये सर्वांग निरूपक ग्रंथ है। काव्य के भेदों और उपभेदों का इसमें वर्णन किया गया है। देखिए सर्वांग निरूपक तो है ही है, लेकिन काव्य के भेद और उपभेद इनका वर्णन भी इसमें किया गया है काव्य निर्णय में। तो देखिए काव्य निर्णय, काव्य से ही पता चल रहा है कि ये क्या है, काव्य के भेदों और उपभेदों का इसमें वर्णन किया गया है। नेक्स्ट है श्रृंगार निर्णय, तो ये 1750 में इन्होंने लिखी थी। श्रृंगार से ही आपने याद रखना है कि नायक और नायिका, मतलब जहाँ पर नायिका होगी वहाँ पर श्रृंगार स्वाभाविक ही है कि होगा ही होगा। तो ये चीज़ भी इनमें देखने को मिलती है श्रृंगार निर्णय में, नायक नायिका भेद वर्णन। ठीक है, नेक्स्ट जो इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं मानी जाती है देखिए शतरंज शतिका, अमरकोश और विष्णु पुराण भाषा, तो ये रचनाएं भी इनकी मानी जाती हैं, लेकिन ज़्यादातर इतनी महत्वपूर्ण नहीं है जितनी आपकी ऊपर वाली रचनाएं हैं। विष्णु पुराण में जो है विष्णु पुराण का इसमें अनुवाद किया गया है। शतरंज शतिका में शतरंज खेल के बारे में जो नियम है उनका इन्होंने वर्णन किया है। तो ये भिखारीदास के संबंध में कुछ एक महत्वपूर्ण चीज़ें थी, इनके जो प्रमुख ग्रंथ थे उनमें क्या-क्या चीज़ें वर्णित हैं वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। अब हम आगे देख लेते हैं इसके बाद जो अगले कवि हैं देखिए ये हैं पद्माकर और इनका जन्म सत्रह सौ तिरपन और मृत्यु अठारह सौ तैंतीस ईस्वी में मानी जाती है। ये भी अलग अलग आश्रयदाताओं के रह, में रहे, जैसे अन्य जो हमारे रीतिकालीन कवि हैं वो भी अलग अलग आश्रयदाताओं के आश्रय में रहे हैं और ये भी इस चीज़ से अछूते नहीं हैं। तो बहुत ज़्यादा हैं देखिए, रघुराव अप्पा हो गए, महाराज जैतपुर, नौने अर्जुन सिंह, परीक्षित, कई जगह आपको इसका नाम पारीक्षित भी मिलेगा, अनूपगिरी, हिम्मत बहादुर, आपके प्रताप सिंह, जगत सिंह, भीम सिंह और दौलत राव सिंधिया। तो ये नाम मैं इसलिए रख रहा हूँ यहाँ पर क्योंकि कई बार परीक्षा में इनसे भी प्रश्न पूछे जाते हैं और इनसे रिलेटेड आपने देखा होगा कि जो जो जिन जिन अपने आश्रयदाताओं के लिए उन्होंने कुछ ना कुछ चीज़ें लिखी हैं, वहाँ पर इनकी जो पंक्तियाँ हैं वो कई बार परीक्षा में पूछी जाती हैं, तो उनको आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है। जैसे आपने देखा होगा अभी पीछे वाले एग्ज़ाम में शायद ठाकुर से पूछा था या किसी और कवि से पूछा था, सेनापति की पूछी थी कि किस शासक के लिए उन्होंने कही हैं, तो इनसे रिलेटेड जो भी आपको पंक्तियाँ आपको हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ में मिल जाएंगी आचार्य रामचंद्र शुक्ल के, वहाँ से आप देख सकते हैं, वहाँ से ईजिली आपको याद रहेगा, याद याद करने के लिए ठीक रहेगा। शुक्ल इनके संबंध में देखिए क्या कहते हैं, इनकी भाषा में वह अनेक रूपता है जो एक बड़े कवि में होनी चाहिए। भाषा की ऐसी अनेक रूपता गोस्वामी तुलसीदास जी में दिखाई पड़ती है। तो देखिए प्रश्न किस तरीके से बन सकता है कि भाषा की अनेक रूपता गोस्वामी तुलसीदास जी जैसी अनेक रूपता किस में पाते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल, इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है। तो ये होगा इसका उत्तर पद्माकर। तो पद्माकर के संबंध में देखिए ये कहते हैं कि इनमें अनेक रूपता है भाषा में, और जो हम तुलसी में देखते हैं वही इनमें है। ये ऊहा के बल पर कारीगरी के मजमून बांधने के प्रयास प्रयासी कवि न थे। ठीक है, हृदय की सच्ची स्वाभाविक प्रेरणा इनमें थी। तो देखिए ये ऊहा के बल पर कारीगरी के मजमून बांधने के प्रयासी कवि न थे, तो यहाँ प्रयास ही हो गया है, इसको आप ठीक कर लीजिएगा। हृदय की सच्ची स्वाभाविक प्रेरणा इनमें थी। तो ये वाली जो पंक्ति है ये भी आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी की है। ये पूछी थी आपके जो हिंद आपका एचपी सेट की परीक्षा हुई थी, यहाँ पर इस पंक्ति को रखा गया था, जो पीछे वाला जो सेट था हिंदी का उसमें ये पूछा गया था हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, तो ये भी पद्माकर के संबंध में ही कही है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने महत्वपूर्ण बातें। अब हम पद्माकर की जो महत्वपूर्ण कृतियां हैं उनके बारे में देख लेते हैं। देखिए इनकी जो महत्वपूर्ण रचनाएं मानी जाती हैं, हिम्मत बहादुर बिरुदावली। तो देखिए हिम्मत बहादुर से ही पता चल रहा है कि ये राजा हिम्मत सिंह की वीरता के लिए इन्होंने लिखा था। वीर रसात्मक प्रबंध काव्य है और 211 इसमें छंद हैं। तो ये चीज़ महत्वपूर्ण है, इसको आपने याद रखना है। और इनके संबंध में इनकी जो पंक्तियां हैं वो अगर आपको चाहिए होंगी तो एक लेक्चर हम लास्ट में पूरा का पूरा कि जो जो भी आपके रीतिबद्ध प्रमुख कवि रहे हैं या रीतिमुक्त कवि हैं या जो जो भी जिनके आश्रय में रहे उनके लिए उन्होंने जो पंक्तियाँ कही हैं उनको हम एक कंप्लीट लेक्चर तैयार करेंगे उनसे रिलेटेड। नेक्स्ट है देखिए इनकी जो दूसरी रचना है पद्माभरण, ये 1810 में इन्होंने लिखी थी। अलंकार निरूपक ग्रंथ माना जाता है और इसमें दो प्रकरण 344 छंद हैं। जगत विनोद नवरस निरूपक ग्रंथ है, छह प्रकाश और 731 छंद इसमें भी हैं। तो देखिए नौ रसों का इसमें परिपाक इन्होंने किया है जगत विनोद में। तो कौन सा रस निरूपक है, कौन सा अलंकार निरूपक है, ये आपको याद रखना जरूरी है। प्रबोध पचासा की अगर बात करें तो ये भक्ति और वैराग्य से संबंधित ग्रंथ है। तो प्रश्न इस तरीके से पूछा जा सकता है कि भक्ति व वैराग्य से संबंधित ग्रंथ कौन सा है, वो है प्रबोध पचासा। नेक्स्ट है देखिए प्रताप सिंह विरुदावली, नाम से ही पता चल रहा है प्रताप सिंह राजा जो थे उनके लिए इन्होंने ये लिखा हुआ है और 117 छंदों का ये प्रबंध काव्य माना जाता है। आखिर ये देखिए गंगा लहरी, जो संस्कृत के विद्वान हुए पंडित जगन्नाथ, इनकी जो गंगा लहरी था उसका इसमें पद्यबद्ध अनुवाद इनके द्वारा किया गया है। तो ये महत्वपूर्ण रचनाएं थी पद्माकर की, और जो भी चार हमने आज पढ़े, रसलीन, आपका देव और चौथे जो हमारे पद्माकर थे, इनके बारे में जो जो भी महत्वपूर्ण चीज़ें हैं वो मैंने आपके बीच में रख दी हैं। अगर इनमें कुछ एक त्रुटि रह गई हो या कुछ एक कमी हो तो आप मुझे वो भी कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ, तब तक के लिए शुक्रिया।